असलाम अलेकों रहमत उलाहियों बरकातु फ्रेंड्स वेलकम टू अजान गुल्मोहर गार्डेनिंग चरदी का मौसम आ गया है हम राडिश मूली को ग्रो करने वाले हैं यह देखे मैंने पौध तयार की है जो स्प्रॉट निकल कर आए हैं कितने प्यारे दिख रहे हैं यह से पौधे अब इसको हम शिफ्ट करेंगे बड़े 12 x 12 के ग्रो बैग में आपको कैसे रिपाट करते हैं इसको बताऊंगी यहां पर मैंने मिट्टी तयार कर ली है आधी सैंड याने रेती बालू मिट्टी और वर्मी कंपोस आधा डाला है इस ग्रो बैग को यह 16 x 16 ऐसा ग इसमें कितने मूली पेर सकते हैं पौधे लगा सकते हैं आपको दिखाऊंगे और यह नई ट्रिक है आपको इसलिए बताना चाह रही हूँ आप देखते रहे हैं यहां पर देखे यह मैंने एक घर में पड़ा हुआ बॉटिल था यह 2 इंच के खरीप इसका कैप है हमें इत यह देखें यहां से शुरू करते हैं इसको ऐसे निशान लगाना चाहिए यह देखें हम इसको ऐसे निशान लगाते जाएंगे यह देखें कितने आते हैं आपको फिर दिखाऊंगी ऐसे ही निशान रौन लगाना चाहिए आपको दिखरा होगा यह निशान देखिए हम सीड इसमें इस तरह सीड डालते हैं लेकिन मैंने पौदे तयार कर लिये हैं इस पौदाओं को ही मैं इस ऐसे निशान लगाकर इसमें गुरो करूंगी क्योंकि यहां पर काफी सारे मूलियां आएंगे यह देखिए सेकेंड लैन है ऐसे ही रौन हम बनाते जाएंगे यह देखिए यहां पर अब आपको पूरा रौन बनाकर बताऊंगे मूली को नर्म मिट्टी चाहिए यह 11 इंच तक लंबी जाती है यह देखिए संटर में हम फिर इसको ऐसे फोर आएंगे संटर में यह देखिए अब इसको हम एक पेंसिल या पेंड की मदद से इसको होल करते जाएंगे फिर उसमें पौदे लगाते जाएंगे यहां पर देखिए वर्ण एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंदरा सोला फिर दुसरी लैन में 17, 18, 29, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 30, 30, 30, 30, 30 मूलिया इसमें लग सकते हैं इस पौदों को मैं अब इसमें ग्रो करूंगी इस पेंसिल की मदद से इसमें हम होल करेंगे सारों को ऐसे होल करेंगे अंदर तक इसकी रूट जानी चाहिए आपको यह नई ट्रिक कैसी लगी कमेंट करकर मुझे बताएए यह देखे मैंने 30 होल कर दिये हैं 30 होल इसमें एक एक होल में हम एक एक पौदा लगाएंगे यह देखे यह मूली का पौदा है इसकी स्प्रॉट आया है इसमें टूटू फाई लीफ्स आ गए हैं आपको आपको देख सकते हैं इसकी रूट हम इसके अंदर शिफ्ट करेंगे इसको ऐसे रख देंगे ऐसे ही हम सारे पौदों को लगा देंगे यह देखे हमने 30 मूली के पौदों को इस ग्रो बैग में हमने शिफ्ट कर दिया है पहले मैंने सीड दाली थी पौदे उगाने के लिए स्प्रोट निकल कर आये हैं पांच-पांच पतियां आ गई है तो हमने इसको जो ट्रिक मैंने बताई है आप लोग भी ऐसे ही लगा सकते हैं 30-30 मूलियां हमें 45 दिन में मिलेंगी दो मेहने का समय लगता है मूली आने के लिए अब वेदर अच्छा है अब पानी बारिश का मौसम खतम होने को है इसलिए मैंने पौदे लगा दिये थे अब सरदी में बहुत अच्छी प्यारी सी मूली निकलाएगी आप लोग भी ऐस हैं अब अपने घर में मूली को गुरो कर सकते हैं मूली है सलाद के याम आती है तक और उसके पत्या का मौदी 집 को अब타र जेकित वेदर अब दोगा कर देखें श्लजम और गयों मूली स्टियों ने लगा तेके शेलव में बहुत रखे और्गनिक है यह जो मैंने किचन वेस कंपोस और लीफी कंपोस से वे इस मिट्टी को बना कर इसमें ग्रो किया है अब हम इसको अच्छे से पानी हलके से देंगे इसको हम ऐसे शवर की मदब से पानी देंगे यूंकि इसकी जड़े ना हिल जाए यह त्रिक तो सीट लगाने क तो हम इसको ऐसे 30 मूली को हम ऐसे ग्रो कर दिया है अब देखे इसका रिजल्ट आपको समय समय पर आपको बताऊंगी हम दस दिन में एक बार लिक्विट फटिलाजर देना चाहिए मेरे पास मेरे गार्डन के लिक्विट फटिलाजर काफी सारे हैं आप पिछले वीडियो बनाकर सारी और्गानिक तरकारी ग्रो करती हूँ आप लोग मेरे हार्वेस्प के वीडियो देखे इतनी सारे तरकारी निकलती है थोड़ा सा मेरे आपको मेरा गार्डन का ओवर्विव दिखाती हूँ यह देखे मेरे गार्डन में काफी सारे फ्लवर और वेजिटेबुल्स बहुत सारे हैं बहुत सारे फ्लवर आते हैं क्कित के प्लैंट भी यहीं है मैं समय-समय पर फ्लूड भी ग्रो करती हूं यहां पर देखे इन हावलियोग के फ्लवर दिख रहे होंगे काफे सारे मेरे पास habiscus के plants है नहाँ पर देखिए इथने प्लावर खिले हैं यह देखिए कई खिसम के फ्लावर है यह देखिए अभी खिल रहा है थैंक्स वर वाचिंग मैं वीडियो दोंट फोगेट तो सब्सक्राइब मैं चानल लाइब शेयर और देखिए और देखिए और देखिए